एवरीवन, मैं mahendra pandey आप लोगों का अपने YouTube channel Kci Tally Specialist में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए TDS का नेक्स्ट वीडियो लेकर के आया हूं, जिसमें आज मैं कंप्लीट आपको Tally में TDS कैसे यूज़ किया जाता है उसको मैं बताऊंगा। इसमें TDS with GST में करके दिखाऊंगा। TDS हम कैसे एक्टिवेट करते हैं, TDS को हम कैसे अप्लाई करते हैं और जो डिडक्टेड TDS होता है उसका हम पेएबल कैसे चेक करते हैं तथा हम TDS काट करके पेमेंट कैसे करते हैं। कहने का मतलब सारा कुछ मैं आज इस वीडियो में एक ही सिंगल वीडियो में मैं कंप्लीट TDS cover करूंगा। इस वीडियो को देखने से पहले हमारी पिछली वीडियो जो TDS intro पर बनी हुई है उसको आप ज़रूर देख लें, because उसको यदि आप देख लेते हैं तो उसमें आपको ये कंफर्म हो जाएगा कि TDS क्या है, TDS का कंप्लीट इंट्रोडक्शन आपको मालूम हो जाएगा। यहाँ तक कि TDS जो रेट डिटेल चार्ट है वो भी आप कंप्लीट समझ पाएंगे कि रेजिडेंशियल में क्या होता है रेट और नॉन रेजिडेंशियल क्या रेट होता है, वो कंप्लीट आप समझ पाएंगे। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को आप लास्ट तक देखें, बहुत ही केयरफुल होकर के आप वीडियो को देखेंगे, because यदि इसे आप कंप्लीटली देख लेते हैं फिर TDS में आपको किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम नहीं रह जाएगी। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिए तथा हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, because मेरे चैनल पर कंप्यूटर से रिलेटेड Tally अदरवाइज कंप्यूटर से भी रिलेटेड बहुत सारे कोर्सेज फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाए जाते हैं। तो ये चैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर उस व्यक्ति के लिए जो किसी न किसी तरीके से कंप्यूटर से जुड़ा हुआ है। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं TDS को कम्प्लीटली Tally में इम्प्लीमेंट करके देखते हैं। आप देख पा रहे हैं Tally के main window gateway of Tally पर अवेलेबल है और TDS को यूज़ करने के लिए सबसे फर्स्ट हमें Tally में TDS को एक्टिवेट करना होता है और TDS with GST हमें यूज़ करना है। तो TDS और GST दोनों को एक्टिवेट करेंगे, उसके लिए हमें फीचर्स पे जाना होगा। F11 press करें या बटन बार पे फीचर्स होगा वहाँ पर आकर के क्लिक कर दें। देख पा रहे हैं कंपनी फीचर, कंपनी फीचर के अंतर्गत स्टेटरी एंड टैक्सेशन पर हम जाएंगे। यहाँ हम एंटर करें या एस प्रेस कर दें तो आपके सामने स्टेटरी एंड टैक्सेशन फीचर खुल करके आ जाएगा। इसमें आप देखें enable goods and services tax yes करना होगा, जो कि मैं पहले से ही एक्टिवेट कर चुका हूँ, because जिससे वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए मैं इसमें पहले से एक्टिवेशन मैंने कर रखा है। और वैसे भी जिसको भी GST complete activation या बेसिक से समझना है GST, वो हमारी पिछली वीडियो जो GST related है मैंने कई सारी वीडियोस बना रखी हैं, उसे आप ज़रूर देख लेंगे। वीडियो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक होगा, या फिर आप हमारे चैनल पर जा करके Tally कोर्स का आप प्लेलिस्ट ओपन कर लीजिए, फिर सारी वीडियोस को आप स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं। इस तरह से हमने GST को एक्टिवेट कर लिया। हम एंटर करते चले जाते हैं और यहाँ है आपका enable tax deducted at source. जैसा कि पिछली वीडियो TDS related जो है मैंने आपसे बताया कि उस वीडियो को हमारी ज़रूर देख लेंगे आप, तभी आपके सारे कॉन्सेप्ट TDS से रिलेटेड क्लियर हो पाएंगे। तो यहाँ से हम TDS को यस कर लेते हैं सेट अल्टर TDS detail, जब हम यहाँ यस करेंगे तो यहाँ पर हमें TDS deduction का पूरा कंप्लीट डिटेल हमें देना होगा, जो डिडक्टर अपने यहाँ कंप्लीट TDS detail को मेंटेन करता है। तो यहाँ पर टैन रजिस्ट्रेशन नंबर होता है। टैन मीन्स होता है टैक्स असेसमेंट नंबर, जिसमें टैक्स एसेस करता है आपका। इसमें आपका स्टार्टिंग में स्टेट कोड होता है, आपका पैन नंबर होगा, ये आपका टैन हो गया। ये आपका है टैक्स डिडक्शन एंड कलेक्शन, जो भी आपका टैन, देखिए टैन जो होता है वो TCS और TDS दोनों के लिए ज़रूरी नंबर है और उसका एक अकाउंट नंबर होता है जिसमें आपका कलेक्ट किया जाता है, जिसमें आप डिडक्ट कराते हैं, जो TDS deduct होता है फिर उसको आपको गवर्नमेंट के खाते में ले जाके जमा करना होता है, तो उसको यहाँ डालेंगे। यहाँ हम आ जाएंगे डिडक्टर टाइप। डिडक्टर क्या है? जो डिडक्ट करता है, मतलब जो आपको सेवा ले करके आपको उसका चार्ज देता है, जो सर्विस प्राप्त करने वाला है उसके बदले में सर्विस चार्ज पे करता है आपको, वही डिडक्टर होता है। और डिडक्टर की ही ये पूरी जिम्मेदारी होती है कि आप जैसे किसी को रेंट देना है या सैलरी देनी है या प्रोफेशनल फी कुछ भी ऐसा देना है तो उसके अकाउंट से TDS को डिडक्ट करे और TDS को सेंट्रल गवर्नमेंट के खाते में जाके जमा करे और TDS काट करके उस पार्टी को पेमेंट करे, तो उसे डिडक्टर कहते हैं। और जिसके अकाउंट पे TDS deduct होता है उसे डिडक्टी कहते हैं। ये सब मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, तो उसको आप ज़रूर देख लेंगे। एंटर करते हुए आएंगे, यहाँ डिडक्टर ब्रांच एंड डिवीज़न में हमने अयोध्या डाल दिया। यहाँ set alter detail of person responsible, यहाँ अगर हम यस कर लेते हैं तो कंप्लीट डिटेल डालने को आ जाएगा। यहाँ हमने डाल दिया KCI, उस कंप्लीट डिटेल आप यहाँ डालेंगे। पैन वगैरह इसमें मांग रहा है वो सब आप डालेंगे, जो भी चीज़ें मांग रहा है। एंटर करते हुए आप आ जाएंगे और आप देखें रेट एंड एग्जम्पशन डिटेल, आप देखें rate of TDS if PAN not available, अगर पैन अवेलेबल नहीं है तो डायरेक्टली TDS जो होगा 20% डिडक्ट कर जाएगा, रेट चाहे कुछ भी हो। यहाँ पर हम एग्जम्पशन लिमिट यदि हमें देना है तो यस करेंगे, अन्यथा हम एंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। इस तरह से हम कंट्रोल ए करके इसको सेव कर लेते हैं। अब हम बैक करके आ जाते हैं। हम आपको दिखा दें TDS related laser हमने क्रिएट कर रखा हुआ है। यहाँ पर आप देखें गेटवे ऑफ टैली में मास्टर, मास्टर के अंतर्गत अकाउंट इन्फो है। यहाँ पर हम जाएंगे और हम लेज़र में जाएंगे। लेज़र में हम अल्टर पे डायरेक्टली जाएंगे because हम पहले से बना चुके हैं, तो आपको बताएंगे कैसे बनाते हैं इसको। चूँकि मैं लेजर्स बनाना आपको पिछली वीडियोज़ में बता चुका हूँ, बट एक बार TDS से रिलेटेड लेजर्स हैं इसलिए इसको एक बार आप देख लें। यहाँ जाते हैं, KCI enterprises जो है वो बिल्डिंग ली, रेंट पे बिल्डिंग ली हुई है, तो उसका रेंट एक्सपेंस है उसका, तो बिल्डिंग रेंट पर ये एग्जाम्पल है आपका। तो आप देखें बिल्डिंग रेंट हो गया नेम में, ये एक एक्सपेंस है, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस रेंट जो होता है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा, यहाँ पर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हो गया। इंपॉर्टेंट पार्ट ये है आपका स्टेटरी इन्फॉर्मेशन, जो कि is GST applicable, यहाँ से एप्लीकेबल यस कर लिया। सेट अल्टर GST detail, यहाँ बहुत ज़रूरी है आपको इसको यस करना। और देखिए नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन के लिए एक लिस्ट आ गई है नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन की, जिसमें परचेज टैक्सेबल को हम चुनेंगे चूँकि हम सर्विस को परचेज कर रहे हैं।
इंटीग्रेटेड टैक्स हम 18% डाल दे रहे हैं, सेंट्रल टैक्स और स्टेट टैक्स में डिवाइड हो गया 9-9%, इसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। टाइप ऑफ सप्लाई में हम सर्विस ले रहे हैं तो हम सर्विसेज चुनेंगे, गुड्स नहीं चुनेंगे। इस TDS applicable को हम एप्लीकेबल कर लेंगे। नेचर ऑफ पेमेंट में हम रेंट, देखिए नेचर ऑफ पेमेंट आपको बनाना पड़ेगा, अगर बना नहीं हुआ है तो हमने यहाँ रेंट बना लिया है, अगर नहीं बना है तो आपको Alt+C करना पड़ेगा, और अगर बना हुआ है उसको आप चेक करना चाहते हैं तो आप कंट्रोल एंटर करके अल्टर करके उसको चेक कर सकते हैं। आप देखिए नेम में रेंट डाला है, सेक्शन होगा जो 194 I section है इसका, एंटर करेंगे, जो पेमेंट कोड हमने डाल दिया है। रेमिटेड कोड जो रेमिटेंस कोड होता है, जो आपका पेमेंट करना होता है उसका एक कोड होता है, तो आप उसको डालना चाहें डालें। और यहाँ पर रेट आप देख पा रहे हैं 7.5% है, ये आपका रेजिडेंशियल है इसलिए 7.5% है। इसका थ्रेशोल्ड लिमिट जो एग्जम्पशन लिमिट है 2,40,000, यहाँ एक्सेप्ट करा लीजिए यहाँ से। तो ये नेचर ज़रूरी होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, अगर इसे आप नहीं डालोगे तो TDS आपका डिडक्ट नहीं करेगा। नेक्स्ट एंटर करते हुए हम आ जाते हैं, इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। अगला लेज़र आप देख लें, इसके लिए इंपॉर्टेंट लेज़र एक पार्टी लेज़र बनाना ज़रूरी होता है। मान लीजिए जेपी इंफ्राटेक से हम आप बिल्डिंग रेंट पर लिए हुए हैं, तो पार्टी जेपी इंफ्राटेक्स हुए, डिटेक्टी यही हो गए आपके, और जो डिडक्टी है चूँकि TDS उनके ही अकाउंट से डिडक्ट करता है तो वो सन्ड्री क्रेडिटर हो जाएंगे। यहाँ पर हम जाएंगे, maintain balance bill by yes करेंगे, एंटर करते हुए आएंगे। स्टेटरी इन्फॉर्मेशन में आप देखें इस TDS deductible, तो यस रखेंगे इसको। डिडक्टी टाइप, जो डिडक्टी है वो किस प्रकार का है, इसमें बहुत सारी कैटेगरी डिडक्टीज की हैं, जिसमें हम कंपनी रेजिडेंट यूज़ किया, यहाँ पर एंटर किया। कुछ भी हम ऐसे ही डाल दिया हमने, चूँकि रेजिडेंट से रिलेटेड है टैक्स रेट जो मेरा उसको हम डाल रहे हैं, इसलिए हमने कंपनी रेजिडेंट कर दिया। डिडक्टी TDS is same voucher, इसको हम यस करके एक्सेप्ट करते हैं। इनका पूरा डिटेल यहाँ एड्रेस वगैरह हम डालना चाहें डालें। मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका पैन। पैन नंबर होना बहुत ज़रूरी है, because अभी मैंने पीछे सेटिंग करते टाइम पे आपको बताया कि यदि पैन नहीं होगा तो 20% डायरेक्टली डिडक्ट कर जाएगा TDS। चाहे आपने अभी दिया है 7.5% TDS rate, but अगर पैन हम नहीं देते हैं यहाँ पर तो डायरेक्टली 20% डिडक्ट कर लेगा। तो इस तरह से आप यहाँ पैन नंबर दे करके यहाँ यस कर लेंगे, एंटर करते आएंगे आप यहाँ पर रेगुलर हो गया, यहाँ GST को भी आप यस करके यहाँ set alter GST detail yes करेंगे और इसको एक्सेप्ट करके हुए सेव कर लेंगे। नेक्स्ट आप देख लें, इसमें इंपॉर्टेंट है जो एक टैक्स लेजर आपको बनाना है, TDS on rent, ये एंटर करेंगे, ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस अंडर जाएगा, because duties and taxes जो होता है करंट लायबिलिटीज़ का सेकेंडरी ग्रुप है, सब ग्रुप है। तो चूँकि टैक्स जो होगा वो आपको जमा करना आपकी लायबिलिटी, आपका दायित्व तो है, इसलिए ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस आपका करंट लायबिलिटीज़ का सब ग्रुप है। टाइप ऑफ ड्यूटी टैक्स में हमारा TDS हो गया, यहाँ नेचर ऑफ पेमेंट रेंट है, इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। और दो आपका GST से रिलेटेड लेजर बना हुआ है CGST, यहाँ भी हम एंटर करते चले आते हैं। 9% आपका CGST है। स्टेटरी इन्फॉर्मेशन में इस TDS applicable ज़रूरी है आपका, यहाँ से एप्लीकेबल करेंगे। नेचर ऑफ पेमेंट आप प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद इसी तरीके से SGST को भी हम देख ले रहे हैं। हमने सारे लेजर्स पहले से क्रिएट कर रखे थे, इसको आप इस तरह से एक्सेप्ट कर लेंगे। अब हम चलते हैं वाउचर करते हैं। वाउचर के लिए हम चले जाएंगे अकाउंटिंग वाउचर में, because जो हमें रेंट प्रेषित करना है, जो रेंट हमें देना है उसको उसमें से हमें TDS deduct कराना है, तो सबसे पहले उसका हम एडजस्टमेंट वाउचर में उसको एडजस्ट करते हैं। कहने का मतलब TDS को डिडक्ट कराने के लिए हम एडजस्टमेंट वाउचर, जर्नल वाउचर को यूज़ करते हैं। जर्नल वाउचर का शॉर्टकट होता है F7। F7 करेंगे तो जर्नल वाउचर आ जाएगा। सबसे फर्स्ट हम डेट चेंज कर लेते हैं। डेट हमने कर लिया है 1 जून 2020, because जो हम ये कर रहे हैं एप्लीकेबल हम 14 मई के बाद वाला कर रहे हैं, तो हम 1 जून इसमें दिखा दे रहे हैं। एक्सपेंस मेरा क्या है, बिल्डिंग रेंट एक्सपेंसेस, डेबिट है आपका, क्योंकि एक्सपेंसेस जो होते हैं वो डेबिट में जाते हैं। मान लीजिए हम 15,000 रुपये रेंट दे रहे हैं और इस पर आपका GST charge होगा, चूँकि एक सर्विस है और इस पर सर्विस GST count किया जाएगा, जिसमें CGST आपका 9% है। और यहाँ आप ध्यान दें GST automatic deduct नहीं करेगा, यहाँ आपको खुद डालना होगा। तो 15,000 पर CGST 9% और SGST 18% के हिसाब से 27 हुआ, जो कि 1350 आपका हो गया CGST, और SGST भी हो जाएगा आपका 1350। एंटर करेंगे, क्रेडिट में हम पार्टी नेम देंगे जो डिडक्टी है JP Infratech. आप ध्यान देंगे यहाँ आप देखेंगे डेबिट में आपका कंप्लीट डेबिट अमाउंट हुआ 17,700 GST को ऐड करके। और एक चीज़ आप ज़रूर देखें, जो आपका एक्सपेंसेस अमाउंट होता है उसमें GST add होकर के तब TDS deduct करता है। यदि हम विदाउट GST अगर हम TDS use कर रहे हैं तो हमें डायरेक्टली एक्सपेंस लेजर देना होगा, उसके बाद हम क्रेडिट जो क्रेडिटर होगा उसको दे देंगे। बट अगर TDS with GST आप कर रहे हो तो आपको एक्सपेंसेस लेजर के बाद आपको GST देना होगा, फिर आपको पार्टी लेजर देना होगा, जो डिडक्टी होगा उसका लेजर देना होगा। आप देखें डेबिट में 17,700 हो गया टोटल अमाउंट, और जिस पर डिडक्टी को कितना मिल रहा है 16,815। It means जो बचा हुआ अमाउंट है वो TDS cut गया ऑटोमेटिक। एंटर करेंगे, यहाँ न्यू रेफरेंस में हम डाल देंगे जो उनका रेफरेंस नंबर होगा, 1 ऑटोमेटिक आ गया तो वही हम रखेंगे, और यहाँ फिर हम देंगे TDS।
चूँकि ये नीचे वाला 885 रुपये TDS amount है। आप ध्यान देंगे 17,700 टोटल अमाउंट है, ये क्रेडिट हुआ इनके अकाउंट में, बट इसमें से 885 रुपये डेबिट हो गया TDS, जो कि गवर्नमेंट के खाते में जाएगा। TDS काट करके इनको पेमेंट, अगर ये लिमिट के अंदर हैं तो ये रिटर्न ITR file करते हैं तो उसको उस ईयर का ITR भर के अपना TDS प्राप्त कर सकते हैं। एंटर करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे। आप देखें TR में बिल्डिंग रेंट अकाउंट हो गया, एक्सपेंस हो गया। इसके बाद CGST 1350, SGST 1350, JP Infratech को 16,815 मिलना है। 17,700 में से 885 रुपये TDS deduct हो जाएगा, 16,815 उन्हें मिलना है। तो TDS on rent कितना है, 885 रुपये। एंटर करेंगे और इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब हम बैक करके आते हैं, आपको रिपोर्ट हम दिखा देते हैं। रिपोर्ट देखने के लिए आप डिस्प्ले में आ जाएंगे। दो जगह से मैं आपको रिपोर्ट दिखाता हूँ। डिस्प्ले में जाएंगे और स्टेटरी रिपोर्ट में जाएंगे। स्टेटरी रिलेटेड रिपोर्ट आप यहीं से प्राप्त कर सकते हैं। TDS report में आप जाएंगे, फॉर्म 26 के ऊपर आप क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ दिख जाएगा जो आपका एक्सेसिबल करंट पीरियड वैल्यू जो आपका है, जो एक्सेसिबल वैल्यू है आपका वो 17,700 है, टोटल 17,700। टैक्सेबल अमाउंट है 885 रुपये, डिडक्टेड अमाउंट यही आपका है 885 रुपये, जो आपको बैलेंस पेबल करना है। हम बैक करके आ जाते हैं और आपको हम आउटस्टैंडिंग यहाँ दिखा देते हैं, TDS outstanding यहाँ पर एंटर करेंगे। आप देख पा रहे हैं रेंट आउटस्टैंडिंग में टोटल पेंडिंग अमाउंट 885 रुपये। आपका पैसा नहीं है, ये डिडक्टी के अकाउंट से डिडक्ट हुआ है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के खाते में डिडक्टर को ले जा करके जमा करना होगा। हम बैक करके आते हैं और हम बैलेंस शीट में भी आपको दिखाते हैं कहाँ डिडक्ट होता है, because मैंने अभी आपको बताया कि ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस जो है वो आपका करंट लाइबिलिटीज़ का अंडर ग्रुप है। आप देखें लाइबिलिटीज़ के अंदर आपका करंट लाइबिलिटीज़ है। यहाँ हम एंटर करेंगे तो आप देख पा रहे हैं 2700 तो जो आपका GST कटा हुआ है, बट GST debit में है। जो अमाउंट टैक्स का डेबिट में शो करता है वो आपका पेबल नहीं होता, उसे आपको गवर्नमेंट को पे नहीं करना होता है, मतलब वो रिफंडेबल, वह भी आपको प्राप्त करना है। और आपके क्रेडिट में जो अमाउंट होगा टैक्स का वो आपको गवर्नमेंट को पे करना है। तो ये 885 डायरेक्टली आपका इसमें आ गया, because ये किसी अगले का है, डिडक्टी के अकाउंट से डिडक्ट हुआ है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के खाते में आपको जमा करना है। तो आपने देखा। अब हम चलते हैं अलग अलग पेमेंट कर लेते हैं, पार्टी का पेमेंट कर लेते हैं, इसके बाद फिर हम गवर्नमेंट को हम TDS payment करके देख लेते हैं। तो उसके लिए हम पेमेंट वाउचर में जाएंगे, उसके लिए हम F5 press करके आ जाएंगे। डेबिट में हम पाने वाले व्यक्ति को देंगे जो हमारा डिडक्टी है जेपी इंफ्राटेक। आप देख पा रहे हैं 16,815 रुपये इनका अमाउंट है जो इनको मिलना है, तो वो हमने यहाँ पर दे दिया। एंटर करेंगे, अगेंस्ट यहाँ जा करके उसको हम एडजस्ट करा लेंगे बिल वाइज डिटेल के तहत और एंटर करके आएंगे। CR में कैश होगा, आप बैंक के थ्रू पेमेंट भी कर सकते हो और कैश भी पेमेंट आप कर सकते हो। तो 16,815 रुपये आपने यहाँ से पेमेंट एक्सेप्ट करा दिया। ये तो आपका पार्टी का पेमेंट हो गया। अब हम क्या करते हैं, हम गवर्नमेंट पेमेंट करते हैं, तो हम यहाँ से F12 press करके इसको सिंगल मोड में कर लेंगे वाउचर को। यहाँ से एंटर करेंगे और इसको कंट्रोल ए करके सेव कर लेंगे। आप देख पा रहे हैं यहाँ सिंगल मोड करने का मतलब क्या है, हमें डेबिट क्रेडिट में ना दिखा करके हम डायरेक्टली यहाँ अकाउंट से, कैश अकाउंट से पेमेंट कर दे रहे हैं। और पेमेंट करना क्या है हमें, TDS on rent. यहाँ पर हमने TDS on rent किया, एडजस्ट करेंगे क्योंकि बिल वाइज डिटेल में ये पहले ही डिफाइन हो चुका है। यहाँ से जा करके आप देखें कंप्लीट बिल वाइज डिटेल के माध्यम से आपका पूरा डिटेल आ गया। 885 में इनकम टैक्स जो है 885 है आपका इनकम पर डायरेक्ट एक तरीके का प्रोफेशनल टैक्स है ये। इसके बाद आपका surcharge, education cess and secondary, अगर ऐसा कुछ है तो आपको उसको भी पे करना होगा, बट डायरेक्ट इनकम टैक्स ही लगा हुआ है तो आप इसको एंटर करके एक्सेप्ट कर लें। और आप देखें यहाँ पर करंट बैलेंस जीरो हो गया। It means जो हमारा पेबल में शो कर रहा था वो पेड हो चुका होगा और जो हमारा आउटस्टैंडिंग TDS outstanding था वो भी नील हो चुका होगा। आप चलें बैक करके देख लें। सबसे पहले आप बैलेंस शीट से चेक कर लीजिए। आप देखें यहाँ से लायबिलिटी में से आपका करंट लायबिलिटी हट गया, because अब आपका कोई लायबिलिटी बचा ही नहीं है। ये जो है अभी आपको रिफंड होना है, प्राप्त होना है, कैरी फॉरवर्ड होना है आपके पास। ये जो आपका CGST और SGST आपने पे करा है। बैक करके आ जाते हैं और हम डिस्प्ले में चल के स्टेटरी रिपोर्ट में जा कर के TDS outstanding check कर लेते हैं कि क्या अभी भी आउटस्टैंडिंग शो कर रहा है। बट आप देखें यहाँ पर कोई भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट शो नहीं कर रहा है, because हमने TDS को गवर्नमेंट के खाते में पेमेंट कर दिया और हमने पार्टी को भी पेमेंट कर दिया। तो इस तरह से आपने देखा कंप्लीट TDS। हम TDS का लेज़र एक्टिवेट TDS कैसे करते हैं, TDS का लेज़र हम कैसे बनाते हैं, TDS को हम वाउचर में कैसे एडजस्ट करते हैं, फिर हम पेबल को कैसे चेक करते हैं, उसके बाद हम पेमेंट कैसे करते हैं, पार्टी पेमेंट हम कैसे करते हैं और TDS payment हम कैसे करते हैं, सारी चीज़ें आपने देखी। तो मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर करें, शेयर करें तथा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर लें, because इस पर बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।